कल मेरे एक दोस्त को मेरे पास फोन आया और वो मुझसे पूछ रहा था कि मेरे पास कुछ पैसे पड़े हुए हैं, उनको कहाँ निवेश करूँ। वैसे तो उसको अच्छी खासी नॉलेज है फाइनेंस की भी, मतलब वो Investment भी करता है। ऐसी बातों में चलते चलते मैंने उससे जानना चाहा कि कहाँ निवेश करना चाहिए भाई, तुम्हारा क्या प्लान है, तुमने क्या सोच के रखा है। तो बोला कि क्वांट इंफ्रास्ट्रक्चर फंड ने पिछले एक साल में 80% से ज़्यादा के रिटर्न दिए हैं। ऐसे ही ABSL का PSU fund है, उसने 100% से ज़्यादा रिटर्न दिए हैं। एक तो उसने और सेक्टोरल और कुछ ऐसे ही फंड के नाम बताए, बोले 80%, 70%, 100% के रिटर्न निकाल कर दिए हैं। यानी कि एक साल पहले लमसम कर दिया होता मैंने तो यार मेरे तो डबल हो गए होते, उससे भी ज़्यादा पैसे हो गए होते एक दो साल में। तो तो क्या आपको भी ऐसा ही लगता है कि क्वांट का इंफ्रा है या XYZ का इंफ्रा है, XYZ company का बैंकिंग एंड financial fund है, IT sector का फंड है, PSU sector का फंड है? खासकर बात हो रही है यहाँ पर सेक्टोरल Funds की। आज का डेटा देखने के बाद आपकी आंखें खुल जाएंगी बिल्कुल, और नहीं खुली हैं तो भयंकर आपको नुकसान होने वाला, लिख कर ले लो। म्यूचुअल फंड में यदि सेक्टोरल म्यूचुअल फंड में आपने Investment किया है तो आपको नुकसान से कोई नहीं बचा सकता, केवल ये जानकारी बचा सकती है। इसीलिए मैं ये वीडियो शेयर करता हूँ, ये डेटा शेयर करता हूँ। और ये डेटा आपको मुझे नहीं लगता किसी और ने दिखाया होगा, समझाया होगा पहले, जो डेटा मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और इसीलिए मैं इस तरह का डेटा आप लोगों के लिए लेकर आता हूँ जिससे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग बढ़े। केवल ऐसा ही नहीं कि पैसे डाल दिए और एक साल में 60, 70, 50% रिटर्न मिल गया, अरे वाह वाह बहुत आनंद आ गए। लॉन्ग टर्म में क्या करोगे भाई साहब, जब मार्केट 20% 30% डाउन जाएगा क्या होगा आपका फिर? इसीलिए वार्निंग वीडियो है, एक वार्निंग एक तरीके की, इसको वार्निंग समझना, पॉजिटिव एस्पेक्ट्स में लेना। ऐसा नहीं कि अरे हिमाचल भाई आया वो तो हमें डीमोटिवेट कर रहे हैं कि हमें PSU fund में नहीं लगाना, इंफ्रा फंड में नहीं लगाना, ये स्टॉक्स नहीं खरीदने, उन ऐसे म्यूचुअल फंड में निवेश नहीं करना। नहीं, मेरा मतलब आपको वार्निंग करना, आपको अवेयर करना है कि आपका नुकसान ना हो। जब स्कूल में जाता है बच्चा, आजकल की बात तो छोड़ दो, पहले क्या होता था, जो बच्चा क्लास में ज़्यादा तेज होता था और वो गलती कर ले तो मास्टर उसको ज़्यादा पीटेगा और एक दो बात तो छोड़ देगा, मैं इसने गलती करी है, इससे ज़्यादा उम्मीद थी भाई, इसको गलत नहीं करना चाहिए था। उसके नंबर कम आ गए तब भी, क्योंकि उम्मीदें बहुत ज़्यादा थी उससे। तो या तो अपनी उम्मीदें मत बढ़ाओ पहले से कि 50 से 60, 70, 80% के रिटर्न देख लिए, नहीं, ऐसे ही मिलते रहेंगे। बहुत लोअर साइड पर रिटर्न रखने पड़ेंगे आपको एज्यूम करके। तो ये डेटा देखकर आपकी आंखें खुलने वाली, फिर मत बोलना कि हिमाचल भाई ने बताया नहीं था कि ऐसा भी हो सकता है। वो निश्चित रूप से ऐसा हो सकता है। ये डेटा देख लेते हैं, चलिए क्या कहता है। बात हो रही है यहाँ पर, मैंने आपको पहले ही बताया कि सेक्टोरल फंड में किन लोगों को निवेश करना चाहिए और किन को नहीं करना चाहिए। करना चाहिए तो कितना अपने पोर्टफोलियो का आपको सेक्टोरल Funds में निवेश करना चाहिए। सेक्टोरल Funds का क्या मतलब है? एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर के जो सेक्टर के म्यूचुअल फंड है ना, उनकी बात मैं करूंगा, उनका डेटा आपको दिखाऊंगा। तो उनको करना चाहिए जिनको कि डायरेक्ट स्टॉक्स में निवेश नहीं करना है। बेस्ड किस पर रहेंगे इनके रिटर्न? उसी इंडिविजुअल सेक्टर पर बेस्ड रहेंगे। हाँ, डाइवर्सिफिकेशन होगा और होगा तो that is very good, क्योंकि वहां पर गिरावट में वॉलेटिलिटी कम देखने को मिलेगी। लेकिन फर्क तो पड़ेगा ही पड़ेगा भाई साहब। यदि आपका पैसा 50% से ज़्यादा उस सेक्टर में लगा हुआ है ना, तो रिटर्न भी वही रिफ्लेक्ट होते हुए देखने को मिलेंगे आपको। तो इस डेटा के अंदर मैं आपको बताने जा रहा हूं trailing returns of infra funds, जो कि मार्च 28 2013 तक का डेटा है। समझ में आई बात? आपका नहीं है डेटा, पिछले 10 साल पहले का डेटा है। 28 मार्च 2013 तक का डेटा है और उससे पहले का, जब ट्रेलिंग की बात हो रही है तो जो पहले पिछले कुछ सालों में हो चुका है, 2013 मार्च से पहले जो हो चुका है, अब उसको क्यों देख रहे हैं, इसका क्या है, ये तो हो चुका है। बहुत से दर्शक आएंगे, बड़े प्यारे प्यारे दर्शक कमेंट करेंगे, अरे हिमाचल भाई ये तो हो चुका है, इसका मत बताओ, अगली कहानी बताओ। भाई साहब इतनी कैपेसिटी मेरे पास नहीं है, मेरे पास कोई जादू की छड़ी नहीं है, मैं घुमाऊंगा रात को और कल सुबह को डेटा मेरे पास आ जाएगा प्रिंट होकर, अरे भविष्यवाणी कर दो जाकर अपने चैनल पर कि ऐसा ऐसा होने वाला है अगले 5-10 साल में, ये स्टॉक चलेंगे, ये म्यूचुअल फंड चलेंगे। नहीं, मेरे पास नहीं है वो कैपेसिटी, जिसके पास है वहां से आप सीखिए, ठीक है। इससे मैं ऑब्जर्व करने की कोशिश करता हूं, यहीं से करता हूं, जिससे कि हम जो भी प्रिकॉशनरी स्टेप्स लेने हैं वो हम पहले ही ले लें, ठीक है। आगे वाले खतरे को पहले से ही हम जांच पड़ताल करके उसी तरीके से अपना एक्शन प्लान जो है हम बनाएं। तो यहां पर इससे पहले का वाईटीडी का रिटर्न आपको यानी कि 28 मार्च 2013 तक का उस financial ईयर का देखने को मिलेगा, यानी कि मार्च को क्लोज होता है तो लास्ट का financial ईयर जो था, ठीक है। एक साल के रिटर्न, 3 साल के रिटर्न और 5 साल के रिटर्न, 2013 से पहले के 5 साल के रिटर्न यानी कि 2008 से 2013 के रिटर्न देखने को मिलेंगे, 3 साल के रिटर्न देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर लगभग 20 म्यूचुअल फंड्स है जो कि इंफ्रा सेक्टर के हैं, इनका फंड का साइज भी बताऊंगा आपको, और वाईटीडी और 3 साल में, 5 साल में, 1 साल में रिटर्न कितने दिए हैं। बड़ौदा पायोनियर इंफ्रा फंड 24 करोड़ का केवल मार्केट कैप था उस समय, इसका एयूएम साइज था। वाईटीडी के लगभग 11.74% के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में 7.42% से नेगेटिव रिटर्न, तभी लॉन्च हुआ था एक साल पहले, उससे पहले का नहीं है, यानी कि 2011 में लगभग ये जो फंड लॉन्च हुआ था। Birla Sun Life infra fund 327 crore का एयूएम साइज, एक साल में यानी वाईटीडी के माइनस बारह परसेंट के रिटर्न है, और जी एक साल में 0.14% के पॉजिटिव रिटर्न है, 3 साल में 5.5% के नेगेटिव रिटर्न है, 5 साल में 0.61% के नेगेटिव रिटर्न है। दो फंड देख लिए, समझ में क्या आ रहा है कि उस समय इंफ्रा सेक्टर के जो इंफ्रा सेक्टर था स्लो डाउन था, कोई ऐसा बूम नहीं था, कुछ नहीं हो रहा था उसके अंदर, पैसा नहीं आ रहा था, गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स नहीं थे उस समय से, आपको पता है। उसके बाद में सड़कों का डेवलपमेंट शुरू हुआ है, बहुत बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स आने शुरू हुए हैं। अब मैं ये नहीं कह रहा हूँ गवर्नमेंट की गलती क्या है भाई, हमें गवर्नमेंट से क्या लेना देना, जैसी पॉलिसीज आएंगी हम तो कुछ इंटरफेयर कर नहीं सकते, उन्हीं को हमें फॉलो करना पड़ेगा, उन्हीं के अकॉर्डिंगली अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना पड़ेगा। हमारे हिसाब से गवर्नमेंट नहीं चलेगी, हमको गवर्नमेंट के हिसाब से चलना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद देखिए Bank of India AXA focused infra fund 14 crore का, लगभग सवा चौदह करोड़ का एयूएम साइज था, 12.84% के वाईटीडी के नेगेटिव रिटर्न। इसके बाद 8.03 माइनस के रिटर्न एक साल के, और जी 10.81% के नेगेटिव रिटर्न 3 साल में, और 3 साल से पहले ये फंड उस समय नहीं था, यानी कि 2010 के आसपास लॉन्च हुआ होगा। केनरा रोबेको इंफ्रा फंड इक्यानवे करोड़ चौरानवे लाख का जो है एयूएम साइज, आठ दशमलव जीरो तीन के नेगेटिव एक साल में वाईटीडी के रिटर्न, 2.24% के नेगेटिव रिटर्न एक साल के, 0.21% के माइनस के रिटर्न जो है 3 साल के, और एक साल में डेढ़ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न। तो ऐसे रिटर्न देखकर यदि अभी किसी पोर्टफोलियो को आप एनालाइज करने जाओ और पिछले पांच साल तक के रिटर्न आपको नेगेटिव में माइनस एक दो या फिर पॉजिटिव में आधा परसेंट एक परसेंट दिखे, आप उस फंड में निवेश करोगे? जरा सोचकर बताइए। एक साल की बात नहीं कर रहे हैं यहाँ, एक साल से पांच साल तक का डेटा आपको दिखा चुका हूं मैं, और अभी लिस्ट बहुत लंबी है ये, आप समझने की कोशिश कीजिए। अब इसमें से मैं कुछ हाईलाइटेड फंड्स के नाम लूंगा जो ब्रांड है, बन चुके हैं, जैसे एच डी एफ सी है और फ्रैंकलिन भी ठीक है, आई सी आई सी भी ठीक है, L I C Nomura mutual fund infrastructure ये भी था, रिलायंस इंफ्रा ये जो निप्पॉन में चेंज हो गया था, ठीक है, if I am not wrong, ठीक है, S B I infrastructure fund ये भी है, टाटा इंफ्रा फंड भी है इसके अंदर। तो हम बात करते हैं यहाँ पर फ्रैंकलिन एस्कॉर्ट्स, एस्कॉर्ट्स का जो है क्वांट को शायद चेंज हुए थे, तो S D S P Blackrock ये भी फंड है। डीएसपी ब्लैक रॉक की यदि बात करें सबसे ज्यादा एयूएम साइज इसका और एक आईसीआईसीआई प्रू इंफ्रा का, ये दो तीन फंड्स हैं। और जी यूटीआई इंफ्रा पंद्रह सौ करोड़ के आसपास इनका जो है फंड साइज उस समय दिख रहा है। डीएसपी ब्लैक रॉक की यदि बात करें बारह सौ चौरानवे करोड़ का साइज, वाईटीडी के return minus thirteen point six one percent के नेगेटिव, एक साल में zero point six four percent के पॉजिटिव रिटर्न zero point six eight, और जी तीन साल में three point eight nine percent के नेगेटिव रिटर्न, पांच साल में एक दशमलव चौंतीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न। इसके बाद एस्कॉर्ट्स, इसके भी नेगेटिव रिटर्न है लगातार, इसके तो भयंकर नेगेटिव है एस्कॉर्ट्स के 2.16 करोड़ का केवल एयूएम साइज है। और जी जो वाईटीडी है साढ़े सत्रह, सवा सत्रह परसेंट के नेगेटिव, एक साल में चौबीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, तीन साल में बीस दशमलव तैंतीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न एस्कॉर्ट्स इंफ्रा के, और जी पांच साल में सोलह दशमलव अस्सी परसेंट के नेगेटिव रिटर्न। फ्रैंकलिन इंडिया यानी कि फ्रैंकलिन बिल्ड फंड इकसठ करोड़ का एयूएम साइज है, एक साल में 5.91 जो वाईटीडी है नेगेटिव रिटर्न, और जी एक साल में सवा तेरह परसेंट के पॉजिटिव, तीन साल में 2.93 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पांच साल का डेटा यहां पर है नहीं इसका। तो इकलौता ये फंड अभी दिख रहा है जो कि फ्रैंकलिन बिल्ड फंड है, जिसने कि तीन साल में सवा तेरह और एक साल में सवा तेरह और जी तीन साल में 2.93 परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न निकाल कर दिए। क्या समझ में आता है आपको? ऐसा टाइम आगे कभी भी आ सकता है। This is a warning video, जिससे कि आप पहले से ही कुछ ऐसे कदम उठा लें, या तो आप झेलने की ताकत रखो, क्योंकि बहुत लोग ऐसे हैं कि इंफ्रा का फंड चल गया, पीएसयू का फंड चल गया। अभी भी मुझसे कुछ लोग ऐसे ही पूछते हैं। समझने की कोशिश कीजिए, रिव्यू कीजिए, एनालाइज कीजिए, जो पसंद आता लीजिए, और अभी नहीं बैठता अपने पोर्टफोलियो में फिट, टाइमलाइन में फिट नहीं बैठता, मत लो। पेशेंटली अपना पैसा अपने पास रखो, बर्बाद हो जाओगे, नुकसान हो, डर जाओगे, दोबारा से पैसे डालने मार्केट में आओगे नहीं, और वो मुझे भी अच्छा नहीं लगेगा कि हाँ ठीक है आप भी शायद मेरी वीडियो देखते थे कभी और मार्केट में ऐसा हुआ तो आप डर गए। एच डी एफ सी की यदि बात करें, देखिए यहाँ पर H D F C infra fund की यदि बात करें, 506 करोड़ का साइज था, वाई टी डी माइनस तेरह परसेंट, छः परसेंट के एक साल में माइनस, और जी सवा पाँच परसेंट के तीन साल में और पाँच साल में माइनस टेन। उस सभी का हाल यही है। पीयर ग्रुप एवरेज की यदि बात करें इस सेक्टर की उस समय की, तो वाई टी डी के साढ़े बारह परसेंट के निगेटिव, एक साल में five point one one percent के निगेटिव, तीन साल में सात दशमलव अट्ठानवे परसेंट, अट्ठावन परसेंट के निगेटिव, चार साल में four point one three percent के निगेटिव रिटर्न। और इसी का जो निफ्टी इंडेक्स की यदि बात करें, C N X Nifty index उस समय नाम था ये इसका, three point seven seven Y T D percent में निगेटिव, एक साल में seven point three one percent के पॉजिटिव, तीन साल में two point six eight percent के पॉजिटिव, पाँच साल में three point seven two percent के positive. Master India large cap category की यदि बात करें, वाई टी डी साढ़े छः percent negative, six point eight two percent एक साल में पॉजिटिव, तीन साल में one point six seven percent और जी पाँच साल में थ्री पॉइंट जीरो नाइन परसेंट। तो इट वाज द डेटा, एक ये एक आपको अवेयर कराने के लिए था, डरने की जरूरत नहीं है। केवल इस, इतना ही मेरा कहना भरा है आप लोगों से। निवेश कर लिया है सेक्टोरल फंड में या किसी बहुत ज़्यादा रिस्की फंड में, अभी केवल पास्ट परफॉर्मेंस देख के कुछ निवेशक आते हैं ना ऐसे चतुर, भाई मुझे तो इतना कुछ आता नहीं है कि मैं केवल अरे पीएसयू फंड में कर लूँ, बैंकिंग फाइनेंशियल फंड में कर लूँ, अरे डिफेंस फंड बहुत अच्छे रिटर्न बनाकर दे चुका है एक साल में, इंफ्रा फंड में तो गजब ही कर दिया बल्ले बल्ले, इरेडा आईआरएफसी जो ना कितने कितने दस दस बीस बीस रुपए के शेयर दो दो सौ रुपये पहुंच गए। और स्टॉक मार्केट में गलतियां सबसे होती हैं, मुझसे भी बहुत गलतियां हुई थी और आगे भी होती रहेंगी। गलती नहीं करोगे तो सीखोगे नहीं, सीखोगे नहीं पैसा बनेगा नहीं। तो ये वीडियो बाकी लोगों के साथ भी शेयर कर देना, खासकर उनके साथ जो लोग बहुत ओवर कॉन्फिडेंस में हैं कि नहीं स्टॉक मार्केट तो ऊपर ही ऊपर जाएगा, और हमने ऐसे फंड में निवेश किए हैं पिछले एक साल में पचास साठ अस्सी परसेंट के रिटर्न दिए, सौ परसेंट के। अरे इसमें करो, उसमें मत करो, मिड कैप में, फ्लेक्सी कैप में या फिर स्मॉल कैप में नहीं, केवल और केवल आपको करना है पीएसयू में, इंफ्रा में नहीं भाई, संभल के आईटी सेक्टर में, सेक्टरल फंड में बहुत सोच समझकर आपको निवेश करने की जरूरत है। उम्मीद करता हूं डेटा समझ में आ गया होगा, जो मेरा कहने का उद्देश्य है वो भी समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है कमेंट करके बताइएगा जरूर, डरने की जरूरत नहीं है, इसको एक पॉजिटिव एस्पेक्ट में लीजिए। बाकी मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।